dictation start होगा पाँच सेकेंड बाद। स्टार्ट। उत्तर प्रदेश के पंचायत चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की ज़बरदस्त जीत हुई है। उसने पचहत्तर में से सड़सठ सीटें जीती है। समाजवादी पार्टी को पाँच सीट मिली है, जबकि रालोद को केवल एक। पंचायत चुनावों को राजनीतिक जोड़ घटाव के चश्मे से देखा जा रहा है। देखा भी क्यों न जाए, इस चुनाव में सारे समीकरण वही थे जो पंचायती राज व्यवस्था में वर्षों से चले आ रहे हैं। कुछ सियासती पंडितों ने तो नारा भी दे दिया है, पंचायत से पार्लियामेंट तक। यूपी के पंचायत चुनाव में कुछ चीज़ें ऐतिहासिक रही। महिलाओं ने 50 फीसदी से अधिक सीटों पर विजय हासिल की। निर्विरोध जीत का वर्ण करने वाले भी इस बार काफ़ी अधिक रहे। बिना चुनाव लड़े 21 सीटों पर भाजपा उम्मीदवार चुनाव जीत गए। निर्विरोध की स्थिति भी मज़ेदार रही। कहीं लंबे चौड़े कुनबे की ओर से ताल ठोक रहे विपक्षी को उम्मीदवार नहीं मिला तो कहीं प्रस्तावक ही गायब हो गए। सबसे बड़ा नाटक तो बागपत में हुआ। वहाँ रालोद उम्मीदवार ममता किशोर बनकर तीन महिलाएँ कलेक्ट्रेट में पर्चा वापस करने पहुँच गई। हंगामा हुआ, पोल खुली तो तीनों भाग गई। आखिरकार चुनाव हुआ और ममता चुनाव जीत गई। रालोद ने अपना पुराना किला बागपत बचा लिया, लेकिन सवाल कायम है, जिस भी दल और उसके नुमाइंदों ने यह सियासी नाटक किया, क्या उन्होंने संवैधानिक परंपरा को चोट नहीं पहुंचाई? Paragraph change. इसी तरह मुजफ्फरनगर के सियासी संग्राम में भारतीय किसान यूनियन की करारी हार हुई। गाजीपुर आंदोलन का सात महीने से नेतृत्व कर रही भाकियू अपने ही गढ़ में हार हो गई। भाकियू ने यहाँ केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान के रिश्तेदार सत्येंद्र बालियान पर दाव लगाया। प्रत्याशी भाकियू का था, लेकिन समूचे विपक्ष का समर्थन उनको प्राप्त था। महज चार वोट उनको मिले, भाजपा जीत गई। Paragraph change.
खैर, न तो यह कहा जा सकता है कि इससे किसी भी दल के प्रति जनमत बन गया और न यह कहा जा सकता है कि हवा बन गई। सब जानते हैं कि यह पंचायती प्रतिनिधि हमेशा से सत्ता के साथ चलते हैं। न पार्टी की ओर से विधिक रूप से व्हिप जारी होती है और न ही जनता से सीधे चुनाव होता है। जिला पंचायत सदस्य ही जिला पंचायत अध्यक्ष को चुनते हैं। जिला पंचायत सदस्य का चुनाव जीतते ही सदस्यों को वादियों की सैर करने के लिए भेज दिया जाता है। वे सिर्फ वोट डालने के लिए आते हैं। खुले में घूमने की उनको छूट नहीं होती। हर वोट पर उनके आकाओं की नज़र होती है और भी बहुत कुछ होता है जो सब जानते हैं। पैराग्राफ चेंज। प्रमुख विपक्षी दलों का यह छह सीटों पर सिमटना यह बताता है कि मेहनत नहीं हुई और न ही इस चुनाव को इन्होंने गंभीरता से लिया। बसपा ने तो किनारा ही कर लिया था। किसी वक्त पंचायतों पर एक छत्र राज करने वाली कांग्रेस सपा रालोद के साथ गलबहिया करती रही। हर चुनाव की अपनी तस्वीर, अपना समीकरण और अपनी विरासत होती है। हाँ, सांगठनिक स्तर पर विपक्षी दलों को जरूर सोचना पड़ेगा। तमाम जगह उनके सिपहसालारों ने अर्जुन की तरह गांडीव रख दिया। पैराग्राफ चेंज। बहरहाल तिहत्तरवें संविधान संशोधन विधेयक को लागू करते समय पंचायत राज व्यवस्था को एक स्वतंत्र और संपूर्ण इकाई के रूप में स्वीकार किया गया था। मंतव्य था कि जिस प्रकार अन्य निकाय काम करते हैं, उसी तरह ग्राम स्वराज भी होना चाहिए। बेहतरी के लिए बत्तीस विभाग जिला पंचायतों को हस्तांतरित होने थे। चौदह किए भी गए, लेकिन बाकी आज तक नहीं हुए। जो विभाग ट्रांसफर हुए वे राजस्व की दृष्टि से मजबूत नहीं थे। जिला योजना और जिला अनुश्रवण समिति दोनों ही जिले के विकास का आधार है। दावा था कि जिला पंचायत अध्यक्ष की देखरेख में जिले की योजना बनेगी। अफसरशाही ने यह होने नहीं दिया।
जिला पंचायतों का चुनाव जिस धमक के साथ होता है, उतने ही ये पंचायतें बदहाल है। सही बात तो यह है कि इनके पास करने को कुछ खास ही नहीं। जिला पंचायतों के अस्पताल, स्कूल, मेला, हाट सब बंद हो रहे हैं। इसकी एक वजह यह भी है कि बड़ी तेजी से गाँव शहर में तब्दील हो रहे हैं। पंचायतों का दायरा सिकुड़ रहा है, शहर का बढ़ रहा है। पैराग्राफ चेंज। साल 2015 के पंचायत चुनाव में उत्तर प्रदेश में 75 जिले, 821 विकास खंड व उनसठ हजार चौहत्तर ग्राम पंचायतें थी। इन पिछले पाँच वर्षों में यूपी की 60 लाख की ग्रामीण आबादी शहरी क्षेत्र में चली गई। 2015 के पंचायत चुनाव में यूपी की ग्रामीण आबादी पंद्रह करोड़ अस्सी लाख अठासी हजार छः सौ चालीस आंकी गई थी, जबकि इस बार आबादी पंद्रह करोड़ बीस लाख उनतीस हजार एक सौ तीस रह गई। इस तरह से कुल साठ लाख उनसठ हजार पाँच सौ दस ग्रामीण लोग शहरी हो गए। इन पाँच वर्षों में यूपी में 515 इलाके शहरी क्षेत्र में आ गए हैं। यह ग्राम स्वराज्य के सपने पर एक सवाल है, गाँव शहर बन जाएँगे तो क्या होगा? नगर निगमों का बजट बढ़ेगा, गांवों का घटेगा। जिला पंचायत अध्यक्ष या प्रधान क्या करेंगे? इन सवालों, सियासत जोड़ तोड़ के बीच कुछ सकारात्मक जवाब भी चाहिए। यानी जब प्रदेश में मेयर का जनता के वोटों से चुनाव हो सकता है, तब जिला पंचायत अध्यक्ष चुनने का अधिकार क्या ग्रामीण जनता को नहीं मिलना चाहिए? इसकी कयावत काफ़ी समय से चल रही है, पर पूरी नहीं हुई। असली समीकरण वोटों से बनते हैं। पैराग्राफ चेंज। अब दूसरी बात, पंचायतों का कलेवर बदल रहा है, मंद मंद ही सही, लेकिन विकास तकनीक सोच से पंचायतें उड़ान भर रही है। तीस नहीं, इस बार पचपन फीसदी महिलाओं ने पंचायतों की बागडोर संभाली है। अब निरक्षर नहीं, पढ़े लिखे और पीएचडी धारक प्रधान और जिला पंचायत अध्यक्ष बन रहे हैं। प्रधानों में निरक्षरता अब केवल आठ फीसदी तक रह गई है। अब शैक्षिक योग्यता में जिला पंचायत सदस्यों और पार्षदों से भी आगे निकल रहे हैं। दो पॉइंट सात फीसदी पीएचडी और उच्च डिग्री धारक पंचायतों की दिशा दशा बदलने का बीड़ा उठाए हैं। यहाँ तक कि स्नातक शिक्षा में भी ये आगे हैं। पैराग्राफ चेंज। बहुत से प्रधान ऐसे हैं जिन्होंने गांवों का कायाकल्प कर दिया। खुशनुमा बात यह कि जीतते ही प्रमाण पत्र या शपथ का इंतजार किए बिना तमाम प्रधानों ने अपने गांवों में सफाई कराई और सैनिटाइज कराया। ग्राम स्वराज्य को सियासी समीकरण से मत देखिए, ये पंचायतें अपना हक मांग रही है। नगर निगमों जैसा वोट का अधिकार, विकास की इबारत, सपनों का स्वराज। समाप्त।